प्राइब करेंगे और यहीं से हम लोग जिनने टेंसेज कहते हैं उन्हें सिखना प्रारण करेंगे लेकिन मैं आगे का चेप्टर आपको सुरू करूँ उससे पहले कल हम क्या पढ़ चुके हैं उसके बरवे मैं आपको जानकारी देना चौनवा संख्षित में जैसा कि कल मैंने आपको बताया था किसी भी सेंटेंस में जब वर्ड्स को एक निश्चित क्रम यानि पर्टिकुलर आडर में लिखते हैं तभी उसका पूरा मिनी निकलता है और तभी उसे हम लोग सेंटेंस कहते हैं तो किसी सेंटेंस में कितने तरीके के वर्ड्स का प्रियोग किया जाता है वह है पहले हम एक बार के लिए दुबारा से देखना चाहेंगे और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि सेंटेंस में प्रियोग होने याले वर्ड्स ही पार्ट्स और स्पीच कहलाते हैं क्या कहलाते ह हम लोग पहले पहुट चुके हैं कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जगे, एनिमल्स को के नाम को हम लोग नाउन कहते हैं, कहते हैं, नाउन is the name of a person, place, things and animals, इसके अलावा मैं आपको थोड़ा और बताना चाहूंगा, जैसे हम किसी व्यक्ति की कुछ qualities होती हैं, तो उन्हें बताने के लिए से wisdom, honesty, bravery, courage, सहस जिसे कहते हैं, ये भी नाउन है, कुछ act, कुछ कार्य, जैसे fight, लड़ा, theft, चोरी, laughter, हसी, attack, आक्रमाड, तो ये जो इस तरीके के शब्दां ये भी नाउन कहलाते हैं, कुछ feelings, जैसे hatred, नफरत, love, snare, प्यार, ये कुछ है, जैसे कहना अवस्था को बताने वाले से, poverty, यानि गरीबी, slavery, यानि गुलामी, youth, यानि युवा, अवस्था, तो ये भी नाउन्स होते हैं, ठीक, तो ये सबसे पहले नाउन, इसके important जो काम है sentence में, समान्य तया किसी भी sentence का subject और object, कोई नाउन होता है, इसके अलावा, बीच में जो हम compliments का use करते हैं, compliments का use करते हैं, या कुछ phrases के बीच में भी हम लोग nouns का प्रियोग करते हैं, जैसे in the class, तो class यहाँ पर एक noun है, तो ये सबसे पहले आपका इसके नाउन, इसके बारे मिचाना है, नमर दो पर हम लोग यूज करते हैं, प्रोनाउन, और जैसे सबसे बता हैं, प्रोनाउन वे शब्द हैं, जो किसी नाउन के बदले में, नाउन के इस्तान पर प्रियोग करे जाते हैं, और मुख्य तया, ये भी किसी sentence का subject होते हैं, या फिर उसका all-ject होते हैं, नमर तीन पर नाउन और प्रोनाउन की विशेष्टा बताने वाले शब्द, जिने हम लोग adjective कहते हैं, adjective, विशेष्ण हिंदी में जिससे कहते हैं, हलांकि विशेष्टा हम तीन तरीके से बता सकते हैं, जैसे किसी विशेष्टी की समान्य तरीके से कोई quality बताना, इसे हम लोग adjective की positive degree कहते हैं, कौँचे degree कहते हैं, positive degree, पर जब हम दो विशेष्टियों की किसी quality की तुलना करें, तो हम इसको comparative degree कहते हैं, क्या कहते हैं, comparative degree कहते हैं, और अगर बहुत सों मैंसे किसी एक विशेष्टी को हम सर्वस्रेष्ट बताना चाहें, सर्वस्रेष्ट बहुत से लोगों मैंसे किसी एक को सबसे अच्छा बताना चाहें, तो हम लोग उसके लिए इसकी जो degree है, इससे हम लोग superlative degree में use करते हैं, इसलिए नहीं कहते हैं, degrees of adjective, कितने तरीकी से विशेष्टा बताते हैं, और कल मैंने आपका adjective के बारे में बताया था, किसका प्रियोग दो तरीके से होता है sentence में, या तो किसी नाउन के पहले, जैसे intelligent students, sincere students, brave students, regular students, तो नाउन के पहले यह use हो रहे हैं, इससे हम लोग attributive use of adjective कहते हैं, दूसरे का use है, linking work के बाद, नाउन या प्रोनाउन की विशेष्टा बताने के लिए किया जाता, जैसे students are sincere, students are regular, students are honest, students are wise, तो यह इजारम के बाद यूज किया गया है, इन्हें प्रेडिकेटिव यूज कहते हैं, इस adjective का, ठीक है, next, सबसे महत्वपून शब्द की जो category है, वह वर्ब है, यह रिया है, और वाक्य का सबसे महत्वपून शब्द होता है, इस वर्ब से ही अलालग tenses को indicate करते हैं, लिंकिंग वर्ब जो जोड़ने का काम करता है, पजेशिव वर्ब जो है जो है जो हैड है, और फॉर्ट पर मोडल ऑक्जिलरी वर्ब, और इन सभी वर्ब के कॉम्बिनेशन से ही अलग-अलग tenses के structure बाता है, नेस्ट जो important category है, वह है एड़ वर्ब, जहां देख, किसी भी नाउन या प्रोनाउन की विशेश्ता बताने के लिए हम रोग adjective का यूज़ काते हैं, लेकिन किसी नाउन या प्रोनाउन को छोड़ कर किसी adjective की विशेश्ता बताना पड़े, किसी verb की विशेश्ता बताना पड़े, या एक किसी दूसरे adjective की विशेश्ता बताना पड़े, या पूरे sentence की विशेश्ता बताना पड़े, तो हम लोग उस वक्त adjective, adverb का यूज़ करत तो कोई काम कहा होता है तो प्लेस बताते हैं इसमें हम लोग प्लेस में हीर देयर आउटसाइड इंसाइड ऑंदा रूप इस तरह के सरन लुगिश्टा यूज करते हैं ऐसे आता है अगाशन ताइम बटाएं तैना प्लॉक्ट इन्दा इवनिंग शुन एगो आप्टर तो वह भी सब क्या है? Adverb है. Adverb of manner, कोई काम कैसे होता है? तो Adverb of manner कहते हैं. Adverb of reason, कि कोई काम क्यों होता है? Why? Adverb of frequency, कोई काम कितनी बार होता है? उसके आवरती बताने के लिए भी सा Always, Never, Often, Seldom, Sometimes, Rarely, तो वह भी सब Adverb है. Next words की जो important category है, वह है preposition. देखिए, ध्यान देए, position. किसे भी noun के पहले इसका प्रियोग किया जाता है और इसकी इस्तिति बताई जाती है. जैसे we are in the room, तो हमारी इस्तिति in the room, तो in यहाँ पर preposition है. Generally, यह दो nouns के बीच में, या nouns के पहले इसका प्रियोग किया जाता है. हलांकि यह शब्द limited है, लेकिन grammar point of view से, लिखने की दरस्टे कौन से, बोलचाल के दरस्टे कौन से, इनका बहुत महत्व है. तो आपको अपनी युवां की इंग्लिज ग्रेमर, या इंग्लिज लेंग्वेज में डीजी बुक्ट से, preposition के बारे में जानकारी हासिल करें. साथी जैसा है मैंने आपको कहा था, इन सभी prepositions की बहुत डिटेल में, sentences और इनके meanings, fluency phrases and functional words के रूप में दिया गया है. तो आप इससे भी इन सभी prepositions की जानकारी बहुत विश्त्रित रूप से, आप इस बुक से ले सकते हैं, इस बुक से सीख सकते हैं. नमबर सेवंत भी, जब हम दो शब्दों को, या दो से ज्यादा शब्दों को, या sentences को जोड़ने का काम करते हैं, तो उम्रों कुछ conjunction के जुरूत पड़ती है. तो एक category words की आदाती है, वह है conjunction. जान दे यह भी हैं तो limited, पर हैं बहुत महत्पून, जैसे and, but, although, though, either or, neither nor, not only, but also, else, इस तरीके के जो शब्द हैं, otherwise, यह सब conjunction के अलावते हैं. और आठवी category है, उसे हम लोग interjection कहते हैं, पर इसका प्रियोग सामानियत है. हम लोग बोलचाल में, आश्यर्य, दुख, तकलीव, खुशी, अचानक कोई feeling, उसको प्रकट करने के लिए करते हैं, और यह बहुत limited words हैं. तो यह important categories हो गई. जहां दें, नाउन और प्रोनाउन, subject या object का generally काम करता है, प्रोनाउन भी subject और object का काम करता है, adjective नाउन या प्रोनाउन की विशेष्टा बताता है, वर्ब के अलालग categories हैं, किसी व्यक्ति द्वारा, कि यह जाने वाले काम को भी represent करता है, किसी व्यक्ति का possession और ownership भी दिखाता है इन वर्ब से, किसी व्यक्ति की quality, उसका preparation, उसकी age, उसकी nationality, उसकी caste, उसकी community भी इस इन वर्ब के द्वारा, link इन वर्ब के द्वारा बताए जाता है, एड़वर्ब, noun और pronoun को छोड़कर, adjective या verb या एड़वर्ब या पूरे sentence की विचेस्ता बताने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है, और preposition, conjunction, sentences को जोड़ने noun के पहले किया जाता है, यह बहुत महत्वपून बात होगी, जो मैंने कल आपको बताया था, अब हम लोग next category ले रहे हैं, और वह है जो next अब लोग अभी सीखेंगे आगे इसको represent करने के लिए, वह देखेंगे कि देखेंगे, आखे sentence जो बनते हैं, उन sentence का formation हमें time के according करना पड़ता है, और time के according, हम लोग जो जिसने हम कहते है time and tense, उसको हम लोग अभी detail में यहाँ पे study करेंगे, और उन tenses में किस तरीके से sentence structures का या verbs का प्रियोग किया जाता है, तो बहुत महत्वपून है कि time के according हम sentences को देखें, और यह है time and tense, अब सब लोग जानते हैं कि हम लोग time को यह नि समय को तीन भागों में बाढ़ सकते हैं, तीन categories में हम बाढ़ सकते हैं, वह time जो अभी वर्तमाद में है, तो हम लोग इसे present time कहते हैं, क्या कहते हैं, और tense के सबसे कहेंगे, तो यह present tense कहलाता है, वर्तमाद, नमबर दो पर समय जो बीत चुका है, जो जा चुका है, जो समय ख्यतम हो चुका है, तो हम लोग इसे past कहते हैं, और इसी से अपने past tenses बनते हैं, नमबर तीन पर जो महतुपन category है, भविश्य, आने वाला समय, हम लोग जिसे future कहते हैं, तो यहाँ पर future time और future time की किसी activity को जब represent करते हैं, तो वह future tenses हो जाते हैं, क्यों हो जाते हैं, future tense, तो यह time के according tense तीन तरीके के हो गए, present tense, past tense, future tense, अब जो काम हम लोग करते हैं, उस काम की आवस्ता की अनुसार, उसकी state की अनुसार, इनको और आगे categorize किया जाता है, तो इसे हम लोग कहते हैं, state of an action, यह हो गया, time of an action, किसी काम का समय को represent करने वाले, present, past, future, जब बात करते है, state of an action, तो इसमें सबसे पहले हम लोग कहते हैं, indefinite, indefinite, अनिस्चित, जिसका हिंदी में शाब्दी करता है, अनिस्चित, दूसरा कोई ऐसा काम, जो लगाता, चल रहा है, चल रहा था, चल रहा होगा, यानि वह काम, हो रहा है, हो रहा था, हो रहा, होग means, work is in progress, तो हम लोग इसे represent करने के लिए, continuous का नाम देंगे, यानि उस action की आवस्ता, state क्या है, continuous, इसे हम लोग progressive tense भी कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, progressive tense, थर्ड नमर पर है, कोई काम पूरा हो चुका है, complete हो चुका है, perfect है वा काम, यानि completed action कह सकते हैं, इसे हम लोग कहेंगे, perfect tenses, perfect tenses, clear, और fourth नमर पर किसी काम के होने की जो state को जो हम लोग express करते हैं, बताते हैं, तो कुछ काम तो पूरा हो चुका है, अभी भी चल रहा है, यानि काम कब शुरू हुआ, या कितने समय से वह काम चल रहा है, उसे represent करने के लिए, हम लोग perfect continuous tense का प्लोग करते हैं, तो नमर फूर्थ पर, इसे हम कहेंगे, perfect continuous, तो यह एक तरीके से time of action के according, हमने इसको डिवाइड किया, present, past, future, state of action के आप समय किया, indefinite, continuous, perfect and perfect continuous, अब ध्यान दें, यह जो चार state of action के according, जो हमने डिवाइड किये हैं, इनी के according tense बन जाते हैं, तो इसमें हम लोग कहेंगे, present indefinite, drop कही हैं यहाँ पार, हम लोग कह सकते हैं, number two, present continuous, number three, present perfect, और number four, present perfect continuous, तो हर tense के, यानि present, past, future, इन सब के चार-चार tenses हो गए, हम लोग कहेंगे, present continuous, present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous, तो पास्ट के भी चार हो जाएंगे, past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous, ठीक ऐसे ही future के भी चार tenses हो जाएंगे, future indefinite, future continuous, future perfect, and future perfect continuous tenses, ये तरीके से, tenses के हमारे आपर, category जिने हम लोग कहते हैं, अब हम इनको बहुत detail में आगे पढ़ेंगे, ध्यान दे देखे, कि जो भी tenses है, time coding, तो तीम भागों में हो चुके हैं, उसके अगले भाग में हम लोग अब इसको देखेंगे, कि किस तरीके से हम इने represent करते हैं, और क्या-क्या important बाते हैं, इनको किस तरीके से प्रियोग करते हैं, क्या-क्या इनकी पहचान होती है, तो अब मैं आपको जो इन tenses में verbs का प्रियोग करता है, यह यह माल लिजिए, कि present indefinite में first form का प्रियोग करता है, past indefinite में second form का प्रियोग करता है, future indefinite में will और shall के साथ verb इ first form का प्रियोग करता है, continuous tenses में verb to be, यहनि present में is, are, am, past में was and were, future में shall be, will be, के साथ verb की ing form का प्रियोग किया जाता है, साथ में perfect tenses में hedge of head के बाद verb की third form का प्रियोग किया जाता है, और perfect continuous tenses में हम लोग linking verb को perfect tense में यूज़ करेंगे, यहनि have been, has been, had been के बाद verb की ing form का प्रियोग का प्रियोग का अब मैं थोड़ा आपको और जानकारी कुछ verb patterns के बारे में दे रहा हूँ, कि verb कितने तरीके से काम करते हैं, जैसे कल हम लोग already पढ़ चुके हैं, कि verb, जो axon verb हैं, अभी मैं यहाँ पर बात करना चाओंगा, axon verb की detail में बात करना चाओंगा, कि किस तरीके से axon verb का प्रियोग किया जाता है, तो ध्यान दे, बहुत important है यह, जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, कि कल हम लोग पढ़ चुके हैं, कि जो भी verb हैं, उनमें subject plus verb, अब अगर यह verb intransitive है, तो subject and verb इनसे भी sentence का मिनिंग पूरा हो जाता है, जैसे, we all sleep, birds fly, fire burns, dogs bark, तो जिनसे भी sentence complete है, हाँ, आगे चाहे तो हम कुछ adverbials का यूज कर सकते हैं, नमबर दो मैंने आप लोग को बताया था, कि जब भी कोई काम हम लोग करते हैं, और अगर उस काम का effect या उसका फल किसे अन्यव्यति को मिले, या उसका असर किसी animal place है, thing पर पड़े, तो whom और what के जबाब में मिलने वाले शब object कह लाते हैं, इन्हें हम लोग transitive work कहते हैं, और transitive work का मतलब है कि transitive work के बाद उसका पूरा meaning बताने के लिए object लगाना आवशक होता है, तो यहाँ पर हम लोग object का प्रियोग करते हैं, ये दो मोटे तोर पर मैंने आप work के बारे में बताया था, कि intransitive work object नहीं लगेगा, transitive work object लगेगा, अब मैं आप पर तीसरा इसका work pattern और बताने जा रहा हूँ, ध्यान दें कि कोई भी work, चाहिए बार work transitive भी हो या intransitive हो, हम work के बाद two form का प्रियोग कर सकते हैं, यानि two infinity work का प्रियोग कर सकते हैं, तो इससे हम लोग कह सकते हैं subject plus work plus two form of work, two form of work, मैं आपके एक एक जाम बताना चौनवा, जैसे we are learning to speak English, तो हम अंग्रे जी बोलना सीख रहे हैं, या आपने का I want to go, I want to go, I decided to resign, तो यहां पर जैसे का I decided to resign, तो यापर देखें work के बाद two form का प्रियोग किया जा रहा है, काफी important structure बनता है, काफी important work pattern है यह जो आपनों को मानों प्रियोग किया जाता है, और उस object के बाद two form का प्रियोग करते हैं, जैसे मैं आपको कड़ी महनत करने के सला देता हूं, तो उनका I advise you to work hard, तो you to work hard, you एक object है, इसके बाद two work hard, two form of the work यूज़ हुआ, तो हम कह सकते हैं subject, plus work, plus object, plus two form of work, जैसे I am teaching you to speak English confidently, तो यहांपर two form का प्रियोग को, जैसे I request you to come on time, so I request you to come on time, I advise all the students to get up early and take exercise, तो यहांपर object के बाद two form का प्रियोग किया जा रहा है, नेक्स्ट आईए नमबर पांच पर, हम लोग, बहुत से sentence structures में, बहुत से sentence structures में, वर्ब के बाद direct, वर्ब की ing form, जैरंड के रूप में प्रियोग करते हैं, तो यहांपर मैं कहना चाहिए, subject plus word plus gerund, और मैंने आपको इसके बादे में कर बताया था, जब वर्ब की ing form, वर्ब के साथ साथ noun का काम करें, किसा काम करें? noun, तो उसे हम लोग gerund कहते हैं, जैसे मैंने कहा, I enjoy playing football, तो जैसे मैंने कहा, I enjoy, playing football, तो I enjoy playing football, जैसे मैं football खेलने का आनन देता हूँ, हम कह सकते हैं, जैसे I hate borrowing money, मैं पैसा उधार लेता हूँ, यानि मैं पैसा उधार लेने को नफरत करता हूँ, मैंने का, I avoid talking to the bad people, मैं खराब लोग उसे, बातचीत करने से बच्चता हूँ, तो I avoid talking to the bad people, I prefer traveling by train, तो यहाँ पर enjoy के बाद, hate के बाद, avoid के बाद, वरकी ing form, gerund के रूप में प्रियोग किया जा रहा है, ठीक है, आगे और important world है, कि हम लोग कई बार indirect questions पूछना चाहते हैं, तो उसके लिए मैंने कहा, जैसे मैं जानना चाहता हूँ, कि आप कब आएंगे, तो यहाँ पर, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा, कि subject, प्लस word, प्लस, यहाँ पर डब्लू एच, या that clause, clause का मतलब उपुवाकिय होता है, इसमें अपना subject और verb अपनी नाम में होता है, तो मैंने जैसे जगा, I want to know when you will come, मैं जानना चाहता हूँ, आप कब आएंगे, या, I think that he is your brother, so I think that he is your brother, कि मुझे, ऐसा लगता है कि वह आपका भाई है, या मैं ऐसा सोचता हूँ, वह आपका भाई है, तो यहाँ पर डब्लू एच के बाद पूरा से नहीं, डब्लू एच वर्ड, इस वर्ड के बाद डारेक्ट है, डब्लू एच वर्ड प्लस इन्फिनिटी वर्ड का यूज करते है, जैसे I don't know how to drive a car, so how to drive a car, नो के बाद आए, I don't know how to drive a car, तो यहाँ पर इवन वर्ड के बाद, तो फॉर्म का प्योग भी कर सकते हैं, इनके अलावा भी कुछ है, लेकिन अभी फिलहाल, हम लोग जब बेसिक सेंटेंज स्ट्रक्टर सीख रहे हैं, टेंसेज का यूज सीख रहे हैं, तो आपको यह मालूम होना चाहिए, कि एक्शन वर्ड के कितने तरीके से प्योग किये जा सकते हैं, तो जो इंपॉर्टन वर्ड पैटर्न्स हैं, मैंने अभी आपको यहां पर बता है, आप लोग इनको लिखने में, बोलने में, न्यूजबेपर में जब पढ़ते हैं या प्योग करें, कभी that clause का प्योग कर सकते हैं, wh clause का प्योग कर सकते हैं, हम लोग wh word plus infinity word का प्योग कर सकते हैं, जैसे please tell me how to cook food, तो जो मुझे बताएए, खाना कैसे पकाएं, so please tell me how to cook food, can you teach us how to speak English confidently, so can you teach us how to speak English confidently, मैं पढ़ा सकते हैं, कि अंग्रे जी आप तो इस वास के जाथ कैसे बोल सकते हैं, तो ये सभी word patterns हैं, जो काफी important माले जाते हैं, clear है सब लोग को, तो देखें ये पूरा एक आपके grammar का part है, और जो अपनी book है, English Language Made Easy, इन सभी के बारे में, इस book के part 1 में, refresh your grammar, refresh your grammar, उसमें इन सब के बारे में बहुत detail से समझाया गया है, आप आगे का chapter शुरू करने से पहले, इन सारी basic चीज़ों को, दो तीन बार पढ़ें, समझें, और उसके बाद आप आगे बढ़ें, अब हम लोग आज अगला chapter शुरू करेंगे, जो बहुत ही important है,